हेलो एवरीबॉडी, जय श्री राम। तो फिर आज आगाज़ जो हो रखा था, इतने दिनों से चल रहा था, हमारी आशाओं पे तो खैर पानी ही फिरा है, लेकिन हमें अपने साथियों के लिए बहुत खुशी है। यूपी पुलिस एग्ज़ाम को Finally निरस्त कर दिया गया है। और आप ये देखिए कि उनकी एकता कितनी है कि दो दिन के अंदर अंदर ये सारा कार्यक्रम संपूर्ण, जिसको कहते हैं, हो गया है इनका, है ना। और हम लोगों का ये सोचिए ग्यारह तारीख को PAPER LEAK हुआ है और आज क्या तारीख है, आज हम लोगों के पास तारीख है चौबीस, है ना, चौबीस तारीख है, सोचिए तो मतलब हमारे पास कुल मिला के तेरह दिन तो ऐसे ही जा चुके हैं। वहाँ लोग दो दिन में अपना काम करवा ले रहे हैं और यहाँ तेरह दिन से हम लोगों का कुछ नहीं है। ठन ठन गोपाल बैठे हुए हैं, चाहे जाके आयोग पे बच्चे बेचारे लेट गए सड़कों पे, कुछ हो गया, कुछ नहीं, कुछ भी फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं निकला है। ठीक है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो यूपी पुलिस का एग्ज़ाम में छात्रों की यूनिटी भी बहुत थी और टीचर्स की भी यूनिटी बहुत थी, बट यहाँ RO EXAM में तो मैं देख रही हूँ सब अपने कोर्सेज बेचने में लगे हुए हैं। ठीक है, इतनी शर्म नहीं है। UPPSC 2024 के EXAM के लिए बच्चे तो पढ़ नहीं पा रहे, तुमको शर्म नहीं आ रही, तुम अपने कोर्सेज बेच रहे हो, है कि नहीं। ठीक है, अब सुबह तक भी मैं देख रही थी कि ये टेस्ट सीरीज़ लगा लो, ऐसा कर लो, हमारा ये कोर्स ले लो। अरे कम से कम इस मुसीबत की घड़ी में बच्चों के साथ तो खड़े हो जाओ, तब तो आप लोगों का साथ देंगे। ठीक है, मैंने कुछ सोचा है, आई वाज थिंकिंग कि जैसे ही लखनऊ में प्रोटेस्ट हुआ तो वैसा ही प्रोटेस्ट आप लोगों को लखनऊ में ही सब करना चाहिए। अब प्रयागराज में जो होना था आयोग के बाहर, अगर उससे कुछ फ्रूटफुल आउटकम निकलता तो निकल चुका होता। खाली खाली बच्चे बेचारे परेशान हुए और वो वीडियोस देख के बहुत मन आहत हुआ है। तो मैं यही सोच रही थी कि लखनऊ में क्योंकि शासन भी है, प्रशासन भी है, सारी मीडिया भी यहीं रहती है, मंत्री और सब I S P C S officers यही हैं, तो यहाँ आवाज़ उठाना ज़्यादा आसान होता है और आवाज़ जाती भी है दूर तक। आपने देखा होगा कहीं ना कहीं ये यूपी पुलिस EXAM की जो बड़ी सफलता है, जो बच्चों को हाथ लगी है, उनकी मेहनत रंग लाई है कि paper निरस्त हुआ है, उसमें कहीं ना कहीं देखा जाए तो मीडिया का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, क्योंकि चौबीसों घंटे आज तक हो गई, इंडिया टीवी हो गई, खैर आज तक ने तो अपनी स्पेशल सीरीज़ ही निकाल दी थी यूपी पुलिस EXAM को लेकर, बाकी तो RO ARO की तरफ उनका ध्यान ही नहीं है, जबकि RO ARO का paper ही सबसे पहले leak हुआ है, इसकी तरफ तो कोई ध्यान ही नहीं देना चाह रहा है। ठीक है, जो कि मेरे को बहुत बुरी बात मतलब लग रही है एक टाइम पे ये। ठीक है, तो अब यही सोचने में आ रहा है कि किस ना किसी तरीके से हमें भी मतलब उन्हीं के फुटस्टेप्स पे चल के अगर एक, एक सफलता हासिल हुई है तो ये ऐसा नहीं है कि हम इसमें सफलता हासिल नहीं कर सकते। बस यही मेरी रिक्वेस्ट है कि भैया सभी यूट्यूबर, सभी टीचर्स जो भी हैं, आपने मुझे देखा होगा मैं कल से कोई भी स्टडी रिलेटेड वीडियो नहीं डाल रही हूँ, मैं सारी चीज़ें अपडेट कर रही हूँ सभी बच्चों को। ठीक है, क्योंकि इस मुहिम में मैं अपने आप को सोचती हूँ कि मुझे भी आगे आना चाहिए। Reason being is I myself an aspirant only. ठीक है, और कहीं ना कहीं कोई ना कोई टीचर भी एस्पिरेंट रहा ही है अपनी लाइफ में। और मैंने आज ही अपनी ट्विटर की आईडी बनाई है, ट्विटर की आईडी का मैं डिस्क्रिप्शन दे दे रही हूँ वीडियो लिंक में, प्लीज़ उसको जाके फॉलो करिए। और मैंने ढेर सारे ट्वीट्स किए हैं, काफ़ी सारे अमाउंट में बच्चे रीपोस्ट भी कर रहे हैं मेरे ट्वीट को, आप भी करिए। ठीक है, ये अपने हक की लड़ाई है और हमें ही जीतने। देखिए इन्होंने कितने अच्छे से इन्होंने नोटिस निकाला कि दिनांक सत्रह और अठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को संपन्न हुई पुलिस भर्ती परीक्षा के संबंध में प्राप्त तथ्यों एवं सूचनाओं के परीक्षण के आधार पर शासन द्वारा सम्यक विचारोपरांत शुचिता एवं पारदर्शिता के उच्चतम मानकों के दृष्टिगत इस परीक्षा को निरस्त करने का निर्णय लिया गया है। तो अभी भी समय है, ठीक है, हमारी भी परीक्षा निरस्त हो सकती है। और कोई ये ना सोचें, कई कई ट्वीट्स तो मैं भी ये भी ये भी देख रही थी कि लोग बोल रहे हैं, अरे जिनका पेपर अच्छा हुआ है उनका तो सोच लो, जिनका अच्छा नहीं हुआ है वही ऐसा रोना रो रहे हैं। ऐसा नहीं है, जिनका पेपर अच्छा हुआ है वो भी इस मुहिम में साथ हैं, क्योंकि वो भी नहीं चाहते कि ऐसे ऐसे निकम्मे चोर घोटालेबाज आ जाएँ और सिस्टम का हिस्सा बन के उनकी सीट्स छीन के ले जाएँ, क्योंकि ये तो सिर्फ प्रीलिम्स है ना, मेंस में मेंस में भी तो ऐसे चोर बैठे होंगे जिन्होंने पैसे दे दिए होंगे। और मैं सीधी सी बात बता रही हूँ, और होगा यही कि मैं बताऊँ आपको, जो लोग इस तरीके से चोरी करके सिस्टम का हिस्सा बनते हैं ना, वो फिर अपना पैसा जितना उन्होंने खर्च किया होता है ना सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए, वो कवर करने के लिए फिर प्रजा को प्रताड़ित करते हैं, और होता यही है। तो अब हमें ये देखना है कि कैसे ना कैसे करके इस इनजस्टिस से पार पाएँ और हमारे हक में भी लड़ाई का निर्णय आए। तो वही इसके लिए मैंने सोचा है कि अब हम सब लोगों को मतलब लखनऊ का करना चाहिए, मतलब जो बच्चे आयोग में थे उन्होंने बहुत मेहनत की है, तो अब सबको लखनऊ आना चाहिए। लखनऊ से मुझे लगता है बात सुनी जाएगी, दूर तक जाएगी, बहुत शांतिपूर्वक ढंग से अपनी बात रखेंगे तो मीडिया भी कवर करेगी ही। आप बच्चों की क्या राय है मुझे बताइए, फिर उस हिसाब से कॉमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। मैं आठ बजे फिर कंपाइल करके बताती हूँ।